हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है Railway Dreamer's में। दोस्तों, आज हम लोग मुख्य बातें जो बजट में इस बार कही गई है, जो कि परीक्षा उपयोगी होगा, इस बारे में बात करेंगे। इसमें सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है दोस्तों, इस बार बजट में सात प्राथमिकताएँ दी गई है और जिसको सप्तऋषि के नाम से जाना जा रहा है। तो ये सात पॉइंट्स क्या क्या है? वो है समावेशी विकास, वित्तीय क्षेत्र, युवा शक्ति, आखिरी व्यक्ति तक पहुँच, अवसंरचना एवं निवेश, क्षमता का विकास, हरित विकास। जी हाँ दोस्तों, और इन सातों को मिला के ये कहा गया है, इसका नाम होगा अमृत काल, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि पिछले साल अमृत पचहत्तरवें वर्ष का अमृत महोत्सव शुरू किया गया है। तो इस बार बजट में यह सात प्राथमिकताओं को रखा गया है, जिसको सप्तऋषि कहा गया है। आगे है दोस्तों, कृषि और सहकारिता में ग्रामीण क्षेत्रों में नवाचार स्टार्टअप को प्रोत्साहन देने के लिए कृषि वर्धक नीति, उच्च मूल्य वाली बागवानी फसलों को प्रोत्साहन देने के लिए आत्मनिर्भर बागवानी स्वच्छ पौधा कार्यक्रम, पशुपालन, डेयरी एवं मत्स्य क्षेत्र के लिए 20 लाख करोड़ रुपए के ऋण का लक्ष्य, अतिरिक्त भंडारण क्षमता का निर्माण करना, भारत में मोटे अनाज का वैश्विक केंद्र बनाने के लिए सहयोग। स्वास्थ्य में इस बार वित्त वर्ष 2023 में जीडीपी का 2.1 प्रतिशत खर्चा किया जाएगा। सकल सेल एनीमिया उन्मूलन मिशन की शुरुआत किया गया, ये बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों। सिकल सेल एनीमिया उन्मूलन मिशन की शुरुआत। 157 नर्सिंग कॉलेजों की स्थापना की जाएगी। चुने हुए आईसीएमआर लैब के माध्यम से सरकारी एवं निजी संयुक्त चिकित्सालय अनुसंधान को प्रोत्साहन दिया जाएगा। फार्मास्यूटिकल्स अनुसंधान को बढ़ावा देने के लिए नए कार्यक्रम की शुरुआत की जाएगी। आगे दोस्तों, प्रधानमंत्री पीवीटीजी विकास मिशन की शुरुआत की जाएगी। कर्नाटक के सूखे संभावित क्षेत्र में धारणीय सूक्ष्म सिंचाई के लिए वित्तीय सहायता दी जाएगी। 740 एकलव्य आदर्श आवासीय स्कूलों के लिए अड़तीस हज़ार आठ सौ से अधिक शिक्षकों की भर्ती। पीएमजी के ए वाई के तहत सभी अंत्योदय एवं प्राथमिकता प्राप्त परिवारों को एक वर्ष के लिए मुफ्त खाद्यान्न की आपूर्ति। प्राचीन पांडुलिपियों के डिजिटलीकरण के लिए भारत श्री योजना की शुरुआत की जाएगी। दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। प्राचीन पांडुलिपियों के डिजिटलीकरण के लिए भारत श्री योजना की शुरुआत की जाएगी। पीएम आवास योजना के परिव्यय में छियासठ प्रतिशत की वृद्धि की गई है।
आगे है दोस्तों, भारत की प्रति व्यक्ति आय दुगना होकर 1.97 लाख रुपए हो गई है। अगले एक साल तक गरीबों के लिए मुफ्त अनाज योजना जारी रहेगी। पीएम सुरक्षा के तहत चवालीस पॉइंट छः करोड़ लोगों की बीमा सुविधा दी जाएगी। बागवानी योजना पर रहेगा जोर, 2200 करोड़ रुपए का प्रावधान रखा जाएगा। कृषि के लिए कर्ज का लक्ष्य बढ़कर 20 लाख रुपए करोड़ रुपए किया जाएगा। 157 नए नर्सिंग कॉलेज देश के अलग अलग हिस्सों में खोले जाएंगे। अनुसूचित जाति मिशन पर अगले तीन साल में पंद्रह हजार करोड़ खर्च होंगे। पीएम आवास योजना फंड में छियासठ फीसदी की बढ़ोतरी की जाएगी। एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय के शिक्षकों की नियुक्ति की जाएगी दोस्तों। इसमें अड़तीस हज़ार आठ सौ शिक्षकों और सहायक कर्मियों की नियुक्ति की जाएगी। आगे है मिष्टी योजना, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। वर्ष 2023 के बजट में केंद्रीय वित्त मंत्री द्वारा मिष्टी योजना की घोषणा की गई है। इसका उद्देश्य भारत के समुद्र तट के साथ साथ लवणीय भूमि पर मैंग्रोव वृक्षारोपण की सुविधा प्रदान करना है। ये योजना मनरेगा, कैंपा फंड एवं अन्य स्रोतों के माध्य अभिसरण के माध्यम से संचालित की जाएगी। मैंग्रोव वृक्ष लवणीय जल के प्रति सहिष्णु होने के साथ ही उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों की तुलना में चार गुना अधिक कार्बन पृथक्करण करने में सक्षम है। आगे है दोस्तों पारदर्शी एवं जवाबदेह प्रशासन की व्यवस्था। इसमें दोस्तों न्यायिक प्रशासन में दक्षता लाने के लिए ई न्यायालय का फेज तीन शुरू किया जाएगा। एमएसएमई के एमएसएमई के संविदा निष्पादन को सरल बनाने के लिए विवाद से विश्वास एक योजना लाई जाएगी। सरकार और सरकारी उपक्रमों के संविदा संविदागत विवादों के निपटान के लिए विवाद से विश्वास दो योजना लाई जाएगी। दुर्बल संसाधनों के बेहतर आवंटन के लिए चुनिंदा स्कीमों के वित्त पोषण को इनपुट आधारित से परिमाण आधारित में बदला जाएगा। दस्तावेजों को सुरक्षित तरीके से ऑनलाइन स्टोर करने और साझा करने के लिए एक निकाय डिजी लॉकर स्थापित की जाएगी। आगे है दोस्तों जलवायु लक्ष्यों की प्राप्ति की ओर अग्रसर। सतत कार्यक्रम को प्रोत्साहन देने के लिए हरित ऋण कार्यक्रम की शुरुआत की जाएगी। राज्य केंद्र शासित प्रदेशों के वैकल्पिक उर्वरकों के प्रोत्साहन प्रयोग को प्रोत्साहित देने के लिए पीएम प्रमाण की शुरुआत की जाएगी। गोवर्धन स्कीम के तहत 500 नए अपशिष्ट से आमदनी संयंत्रों को स्थापित किया जाएगा।
मिष्टी पहल के तहत तटीय रेखा पर पौधारोपण की शुरुआत की जाएगी। आर्द्र भूमि उपयोग को बढ़ावा देने के लिए अगले तीन वर्षों में अमृत धरोहर योजना को लागू किया जाएगा। युवा शक्ति के तहत दोस्तों प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 4.0 ऑन जॉब प्रशिक्षण, उद्योग साझेदारी, नए युग के पाठ्यक्रम जैसे coding, AI, robotics, mechatronics, 3D printing, drone आदि को प्रोत्साहित किया जाएगा। स्किल इंडिया डिजिटल प्लेटफॉर्म मांग आधारित औपचारिक कौशल वर्धन सक्षम करने, एमएसएमई सहित नियोक्ताओं के साथ जोड़ने और उद्यमिता योजनाओं की सुलभता सुगम करने के लिए डिजिटल तंत्र का विस्तार किया जाएगा। राष्ट्रीय वित्तीय सूचना रजिस्ट्री की स्थापना, ऋण का कुशल प्रवाह वित्तीय समावेश को बढ़ावा एवं आर्थिक स्थिरता को सुनिश्चित करेगा। केंद्रीय डेटा प्रोसेसिंग केंद्र की स्थापना, कंपनी अधिनियम के तहत कंपनियों को त्वरित रिस्पांस के लिए प्रशासनिक कार्य प्रणाली में तेजी लाना, एमएसएमई के लिए क्रेडिट गारंटी, कॉरपोरेटों में नौ हजार करोड़ जोड़कर नवीकृत योजना को एक अप्रैल 2023 से शुरू किया जाएगा। राजकोषीय प्रबंधन, राज्य को 50 साल के लिए ब्याज मुक्त ऋण दिया जाएगा। राज्यों को जीएसडीपी के 3.5 प्रतिशत के राजकोषीय घाटा की अनुमति। 2022-23 में राजकोषीय घाटा का संशोधन अनुमानित 6.4 प्रतिशत है। 2023-24 बजट के लिए यह अनुमान 5.9 प्रतिशत है और इसे 2025-26 तक 4.5 से 5 से कम करने का लक्ष्य। 2023-24 का बजट अनुमान है कुल प्राप्ति 27.2 लाख करोड़, कुल व्यय 45 लाख करोड़, नेट टैक्स प्राप्ति 23.3 लाख करोड़। राष्ट्रीय प्रशिक्षा प्रोत्साहन योजना, तीन साल में सैंतालीस लाख युवाओं को स्टाइपेंड दिया जाएगा। पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए 50 चुने हुए पर्यटन स्थलों को घरेलू और विदेशी पर्यटकों के लिए संपूर्ण पैकेज के रूप में विकसित किया जाएगा। राज्यों की राजधानियों में यूनिटी मॉल की स्थापना, एक जिला एक उत्पाद, जीआई उत्पाद और अन्य हस्तशिल्प उत्पादों की बिक्री को बढ़ावा दिया जाएगा। दोस्तों, एक बहुत ही इम्पोर्टेंट योजना और है महिला सम्मान बचत पत्र। महिलाओं के लिए दो साल की अवधि वाली एक वन टाइम नई लघु बचत खाता योजना, जिसमें दो लाख की जमा सुविधा होगी।
विशिष्ट नागरिकों के लिए लाभ, वरिष्ठ नागरिकों के लिए बचत योजना के लिए अधिकतम जमा सीमा पंद्रह लाख से बढ़ाकर तीस लाख की जाएगी। G I F T I F S C G I F T I F S C में व्यावसायिक गतिविधियों को बढ़ावा देने के लिए कई कदम उठाए जाएंगे। तो दोस्तों, ये थे कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट जो बजट 2023-24 में वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमन जी के द्वारा कहा गया है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। आप इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि ये चैनल ग्रो कर सके। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।